गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो आप सब? होप सब बहुत अच्छे होंगे। और अभी है सुबह के बज रहे हैं नौ और आज है Mahi की छुट्टी। तो मैं यहाँ पे फ्रेश व्रेश होने के बाद, Mahi को ब्रश कराने के बाद मैं आ गई किचन में Mahi के लिए नाश्ता बनाने।
कैसा लग रहा है?
और Mahi बोल रहे थे चाय के साथ बिस्किट डुबो के खाएंगे, तो मैंने बोला एक बार पानी के साथ ट्राई करो। तो वो मुंह बनाने लग गए कि पता है क्या बोल रही है मम्मा, पानी के साथ कैसे अच्छा लगेगा। तो मैं यहाँ पे करने लगी एग रोल बनाने की तैयारी Mahi को नाश्ते में देने के लिए। और आटा मैंने पहले से गूंद के रख लिया था। तो यहाँ पे मैं बनाने लगी रोटी। रोटी को मैंने थोड़ा बड़ा ही बनाया क्योंकि बच्चे एक से ज़्यादा खाना नहीं चाहते, तो थोड़ी सी होशियारी करनी पड़ती है कि एक रोटी में ही दो रोटी कर दो, फिर उनको लगेगा कि हाँ हाँ मैंने तो एक ही रोटी खाया। तो इसलिए मैं रोटी को थोड़ा बड़ा ही बना रही हूँ। और मैं रोटी को तवे पे ही सेकती हूँ, फ्लेम पे नहीं सेकती हूँ क्योंकि वो हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता। और जब से ये बात पत-, पता चली है तब से मैं फ्लेम पे नहीं सेकती। और यहाँ मैं बनाने लग गई ऑमलेट। ऑमलेट में के लिए भी मैंने दो अंडे लिए और थोड़ी देर नीचे से पकने के बाद मैंने उस पर रोटी चिपकाया और ऊपर से घी लगाया ताकि सॉफ्ट रहे। तो दोनों दोनों साइड से सेकने के बाद यहाँ मेरा तैयार हो चुका है रोटी और ऑमलेट। और मैं इस पर थोड़ा सा लगाऊंगी स्प्रेड। स्प्रेड के लिए मैं यहाँ पे इतना हैवी नाश्ता देने के बाद बच्चों के लिए तो तीन चार घंटे की छुट्टी, अब सीधे लंच की लंच देना होगा मुझे। तो यहाँ पे मेरा एग रोल बन के रेडी हो चुका है और मैं लगा रही हूँ लगा रही हूँ मायो। ये सब वैसे तो देना तो नहीं चाहिए बच्चों को, लेकिन फ्राइडे को पार्टी फूड ले जाना होता है टिफ़िन में, तो इसलिए हम लोग रखते हैं, वरना मैं तो पहले रखती भी नहीं थी। और ये थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और ऑर्गेनो जो कि पिज़्ज़ा के साथ बच जाता है, वो हम लोग संभाल के रख लेते हैं। ऑमलेट या पराठे के पराठे में लगाने से बहुत टेस्ट बढ़ जाता है। तो मैंने Mahi को बना के दे दिया और पूछा कैसा बना है, तो बोले बहुत अच्छा। कि
सुबह के काम की शुरुआत हो चुकी है मेरी और मैंने किचन को क्लीन कर दिया है, बर्तन वर्तन सब कुछ साफ। अभी रह गया है झाड़ू लगाना। और
किचन क्लीन करने के बाद रह गया था डस्टिंग और झाड़ू लगाना।
और यहाँ पे मौसम का भी चल रहा है लुक्का छिपी, कभी धूप तो कभी छाँव, मीन्स बादल लगे हुए हैं, बारिश वाला मौसम है, तो कभी धूप हो रहा है कभी छाँव हो रहा है। और हवाएं भी चल रही हैं। यहाँ मैंने कपड़े फैला दिए हैं सूखने के लिए।
आजकल कपड़े सुखाने का बहुत ही नाटक हो गया है क्योंकि मौसम ही नहीं सही सही हो रहा है यहाँ का, बारिश धूप बारिश धूप, और कपड़े सुखाने में बहुत दिक्कत आ रही है। तो मैंने मशीन सुबह ही चला दिया था कि ताकि धूप हो, अगर धूप होता है तो फैला दूँगी तो टाइम से सूख जाएंगे कपड़े। तो कपड़े फैलाने के बाद मैं लगाने लग गई झाड़ू। पहले तो सबसे पहले बेडरूम में बेडरूम का सारा डोर मैट उठाया, बालकनी में ले जाके उसको झाड़ा। उसके बाद मैं लगाने लग गई झाड़ू।
और बेडरूम में झाड़ू लगाने के बाद दूसरे रूम में मेरा सारा कपड़ा फैला हुआ था, जो भी सूखा हुआ था। तो मैं आ गई यहाँ पे कपड़े सही करने और मेरा बैग भी पड़ा हुआ था घर से आने के बाद, ताकि कपड़े मैंने समर के कपड़े इसमें रखे हुए थे, फिर उसको खाली करके अलमीरा में रखा, फिर ले जाने वाले कपड़े इसमें पैक किए ट्रॉली में। स्टोरेज की थोड़ी प्रॉब्लम है क्योंकि ज़्यादा स्टोरेज नहीं है हमारे पास तो ऐसे करके रखना पड़ता है। तो मैं यहाँ पे एक एक करके कपड़े फ़ोल्ड करने लग गई सबका बारी बारी से। पहले हस्बैंड का मैंने चूज कर करके फ़ोल्ड किया ताकि रखने में दिक्कत ना हो। और यहाँ पे माही जी नाश्ता करके बैठे थे तो इनको दूध देने का टाइम हो गया था। मैं इनको यहाँ पे ला के दे रही हूँ दूध और बोला कि जल्दी पी लेना। वैसे जल्दी तो नहीं पियेंगे ये टाइम, इनका बस एक ही दिक्कत है कि खाना, खाने में इतना ज़्यादा टाइम लगाते हैं कि पूछो मत। और दूध देने के बाद मैं वापस से आ गई क्योंकि कपड़े बहुत ही ज़्यादा थे तो उनको फ़ोल्ड करने में बहुत टाइम लग रहे थे। और मैंने सारे एक एक करके कपड़े फ़ोल्ड कर दिए और ये रहा हमारा जुगाड़ू हैंगर। दो चेयर लगा के डाइनिंग टेबल वाला, उस पर मैंने रॉड लगा के कपड़े डाले थे और फ़ैन चला के ताकि सूखे जल्दी से। तो ये माही का यूनिफॉर्म था, मैंने उसको फ़ोल्ड करके उनके अलमीरा में रखा। कपड़ों का बहुत ही वो है भाई। फिर मैंने रॉड को हटाया और चेयर को ले जाके हॉल में ले गई डाइनिंग टेबल के पास रखने और फिर मैं लगाने लग गई झाड़ू। कपड़े रखना अभी भी अलमीरा में सेट करना बाकी है। तो मैंने सोचा कि झाड़ू लगा लेती हूँ, फिर उसके बाद देखेंगे, <coughs> आराम से करेंगे। तो यहाँ पे मैं लगाने लग गई झाड़ू। दोनों रूम को साफ़ करने के बाद मैं आ गई हॉल में और हॉल डाइनिंग टेबल पे माही का बहुत सारा सामान फैला हुआ था। मैंने सारा समेटा। वैसे माही समेट देते हैं कभी कभी भूल जाते हैं, क्योंकि हम लोग बोलते हैं जो सामान जहाँ से उठाओ वहीं रखा करो, इससे घर ज़्यादा नहीं फैलेगा। तो कभी रख देते हैं, कभी भूल जाते हैं तो आज भूल गए थे तो मैंने रखा। और ये मैं फ़ोल्ड करी हूँ ब्लैंकेट, जो कि माही सोफ़े पे लेके बैठ के टीवी देखते हैं ओढ़ के। और आजकल अभी तो ठंड थोड़ी कम हो गई है तो उसका कोई काम नहीं है। मैंने सोचा कि फ़ोल्ड करके रख दूँ। और माही का दूध पीना अभी भी चल ही रहा है, टीवी देखते देखते दूध पी रहे हैं। और मैं यहाँ पे किचन में आ गई झाड़ू लगाने। डिब, डिब्बे को हटा हटा के लगाया मैंने अच्छे से झाड़ू। उसके बाद मुझे नहाना था और नहाने के बाद मुझे लंच भी बनाना था। अभी उसमें एक दो घंटा टाइम था तो तब तक मेरा काम भी सारा हो जाता। तो यहाँ पे झाड़ू भी लग गया मेरा। और चलिए देखते हैं माही।
दूध ख़त्म हुआ आपका?
इतना सा है।
दिखाइए। यार कितना टाइम हो गया, कब से पी रहे हो? बहुत फनी लग रहे हो। <laughs> काम वाम समेटने के बाद अब हो चुका है हमारे लंच का टाइम। तो लंच मैं माही को अब कराने जा रही हूँ लंच और ख़ुद भी करूँगी। लंच में बनाया मैंने तहरी।
आज दाल चावल खाने का बिल्कुल मन नहीं था, इसलिए मैंने तहरी बनाया। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट ब्लॉग में। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करें। बाय।